आज से तो कब के इस पार्टी के हो चुके थे आज तो सिर्फ उसको तक्निकी रूप दिया जा रहा है यह दोनों काफी लंबे अर्षे से हम लोगों की पाटी जन्ता जल्यू और इसके सर्व मानने नेता नितीश कुमार्जी के प्रतियां काफी समर्पन और लगाव के भाव से यह दोनों नेता जुड़े हुए थे और हम लोगों से लगातार संपर्थ में थे और स्वभाविक रूप से आज जब इन दोनों को पूरी पाटी के तरफ से हम लोग इस परिवार में स्वागत करके शामिल कर रहेगा तो स्वभाविक रूप से आप समझ सकते कि इन दोनों नेताओं को हम लोगों के जो सर्व मानने नेता है नितीश कुमार की उनका आशिवाद और स्ले प्राप्त है इसी लिए आज की इस कारिक्रप में हम लोगी दोनों आजबी के स्वागत के लिए इस कारिक्रप कर रहेगा और इस पार्टी के का पूरा परिवाद लास्टिये अध्यक्ष जी से वेके प्रदेश अध्यक्ष जी से वेके तमाम बड़े नेता हैं सब की स्विक्रती और सर्मती से इस दोनों नेताओं के समान में आज का यह कारिक्रप पार्टी दफ्तर में आयोजित है और जैसा कि हमने कहा कि हम लोग पार्टी के तरफ से खुले दिल से इंका स्वागत करते हैं आप सब जानते हैं कि मुनेश्वर चाधरी जी सार नहीं नहीं बलकि पूरे उत्र पिहार बे एक बहुत ही जाने पचाने चेहरे और मेता हैं उस ही तरीके से हमारे राजेस जी पूरे चंपारन ही नहीं बलकि सब लोग आज से हैं कब से राजनीत में हैं और सब लोग जानते हैं और यह भी हमको पुरा भरोसा है कि इन दोनों के पाटी में शामिल होने से हम लोगों की पाटी जनता दल यू और भी मजबूत होगी और भी ताखतवर होगी और आने वाले समय में हम लोग इन दोनों के साथ मिलकर पिहार के जनता की और भी बेहतर धंग से सेवा कर चकेंगे इसका हमको पुरा भरोचा और विश्वास है कोनों का साथ जुटके जनता जल्यू में सामिल होना ये सोच लीजी कितने बरे आने वाले जो समय है आने वाले समय के बारे में कितना बड़ा शुब संकेत दे रहा है क्या इसारा दे रहा है क्या जो समाज और राजमीत का रूप बदलने वाला है जिसके तरब इंगित कर रहा है उस पर ध्यान दिजिए उसको देखिए कि आने वाला समय क्या होने वाला है और इसकी जो इन्होंने शुड़वात की है हमें पूरा भड़ोसा है और हम तो हमेशा करते हैं चुनाव के समय में भी करते हैं जो बोई भी भी बिहार का नागरी चुनाव के समय मोट गिराने जाता है तो उसकी जब कुंगली मशीन के बटन की तरफ बरने वाली होती है तो हम हर चुनाव में जाते हैं तो यहीं करते हैं सब बोटर से आप कुछ मत करिएगा कि जब दाइने हाथ की ओंगली इवी अपके यानि मशीन के बटन की तरफ बरने लगे तो आप अपना बाया हाथ अपने कलेजे पर रख लिए और बाया हाथ कलेजे पर रख के उसकी आवाद सुनिएगा जो दिल और आपके अंतरात्मा से आ रही है कि वो आपको क्या कह रहा है कि बिहार का विकास आपके इलाके का विकास समाज के हरतब के का विकास आखिर कहां से हो सकता है ये आप अपने दिल से पूछिएगा और उसके हिताब से सोचिएगा हमको पूरा भरोसा है कि आपकी उंगली तीर चाप को छोड़के कहीं जाएगी कहाँ यह तो प्रमानित हो चुका है पिछले पंदर साल में और अब समय है इसको और आगे दे जाने का और हम अपने दोनों भाईयों का वागत करते हैं कि उन्होंने बड़ा सही समय पर सही फैसला लिया है इनके आने से जन्ता दल्यू तो मजबूत होगा ही दिदीश कुमार के नित्रित्त में टाकट मिलेगी और विहार के सामाजिक और राजने के छित्र में एक नई रोषनी एक नई टाकट के साथ रास्ते को तैग करने में हमें सहुलियत भी